जैश्री महाकाल एक बार फिट से आप सब का बहुत-बहुत स्वागत अविनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार एकाउंटिंग गुरू में चल रही होजटे और उस केस में अगर वो शयर forfeit होते हैं उससे related क्या क्या transaction होंगे हमारे या क्या क्या हमारी journal entry होगी वो क्या से आप अपनी copy में करेंगे प्रीमियम अगर pay किया है तो उसकी आपको कोई भी entry करने के आउशकता नहीं है in case of the forfeited और अगर premium नहीं pay किया है तो आपको premium की entry करनी पड़ेगी along with the allotment in case of the forfeited उसी को लेकर अभी हम आगे अपने इस lecture को क्या करेंगे बेटा continue करेंगे और फटा फट आप लोग एक question को क्या करिए देखिए और question क्या कहता है देखिए आपकी screen पे है कहता है कि एक company जिसका नाम है गुरू लिमिटेड इसने किया क्या है कि बीस हजार एक पुटी शेयर या बीस हजार शेयर पचास रुपए पे इसने क्या कर दिये हैं इशू कर दिये हैं पंद्रा रुपए का application का demand किया गया है application पे कितना रुपए का demand किया गया है पंद्रा का demand किया गया है और allotment पे कितना मंगाया गया है आपका 15 रुपय का डिमांड किया गया है फस्ट कॉल पे कितना रुपय का डिमांड किया गया है दस का किया गया है और सेकेंड कॉल पे आपके कितने रुपय का डिमांड किया गया है दस रुपय का डिमांड किया गया है यानि टोटल आपको मंगाना कितना है पचास अप्लिकेशन पे पंद्रा, एलोट्मेंट पे पंद्रा, फर्स्ट कॉल पे दस, सेकंड कॉल पे भी दस हो गया पचास, फिर उसके बाद सब कुछ आपको रिसीब हो गया लेकिन तीन लोग जिनका नाम क्या है A, B, C इनसे कुछ पैसा रिसीब हुआ है और कुछ पैसा आपका रिसीब नहीं हुआ है जैसे, अगर हम A की बात करें, तो A ने कितना शेर होल्ड किया था आपका 200 शेर होल्ड किया था, कहता है पेड ओनली दा अप्लिकेशन मनी तो इसका मतलब है इसने अलोट्मेंट का 15, इसने फर्स्ट कॉल का 10 और इसने सेकेंड का 10 पेड किया की नहीं किया, तर नहीं किया ठीक उसी प्रकार अगर हम B की बात करें, कहता है पेड अप्लिकेशन और अलोट्मेंट मनी यानि इसने application और allotment का पैसा दे दिया मतलब first call का 10 और second call का 10 इसने नहीं दिया फिर कहता है Mr. C जिसने कितना share hold किया था 400 इसने application का दे दिया, allotment का दे दिया, first call का दे दिया लेकिन second call का पैसा इसने नहीं दिया इनके share को आपको for feed करना है और बात में इनी share में से कितने share आपको issue करने है 600 share issue करने है देखिए ज़रा ध्यान से सामने ज़रा सभी लोग देखेंगे पिटा जी आपने total कितने share forfeit किये अगर मैं आप से पूछ हूँ तो आपने कितने share forfeit किये तो आप कहेंगे कि sir हमने total ज़रा जोड़िये 900 share आपने forfeit किया है आपने कितना 100 share forfeit किया है 900 share आपने forfeit किया है लेकिन इस 900 share के बदले आपने issue कितना किया सिर्फ 200 share आपने issue किया है अभी भी कितने share बाकी है 300 share आपके company में पड़े रहेंगे ठीक है तो अब इसका प्रभाव आपके capital reserve पे कितना पड़ेगा अभी तक आपने देखा होगा question जिसमें हम जितना share forfeit करते थे उतना ही share तो सारा का सारा पैसा capital reserve में चला जाता था लेकिन अब यहां पे कहानी थोड़ी सी change हो गई है आपने forfeit किया no sir 900 लेकिन री issue कितना किया है 600 यानि 300 share का पैसा आपको hold करना पड़ेगा कैसे वह अभी हम जब question कराएंगे तो आपको वह चीजें समझाएंगे तो फिलाल जल्दी से हम लोग इसकी क्या बना लेते हैं working बना लेते हैं बहुत जल्दी से working इसकी क्या करते हैं लोग बनाते हैं जिसको जि तरफ से freehand है आप उसका working बनाईए फिलाल जिनको लगता है कि सर अभी थोड़े से हम कच्चे नीवू हैं तो देखिए जरा 20,050 फिर उसके बाद हम सुरू से सुरू कर रहे हैं यानि आपको issue की entry करेंगे और फीट की entry करेंगे और फिर आपका किसकी entry करेंगे क्लियर हो गया पॉइंट जल्दी से देखिए application पर कितना आया है आपका 15 अलॉट्मेंट पर जल्दी से बताईए मुझे कितना आया है आपका 15 पर कितना आया है आपका उसके बाद अब का calculation देखिए यहां तो पूरा का पूरा पैसा आपको मिल गया है 20,000 गुड़े 15 20,000 गुड़े किया आपका 15 पूरा का पूरा पैसा मिल गया कि नहीं मिल गया सर मिल गया है यहां पर कितना होजाएगा पूरा, पर कितना आहें रुपया होजएगा तो कितना 3 लाद लेकिन क्या 3 लाद पूरा का पूरा मिला answer है नहीं सर क्योंकि Mr. a मिस्टर एक का कॉल इनेर हैं देखिए न मिस्टर ने सिर्फ अप्लिकेशन दिया है ऐलाप्मेंट क्या दिया होगा मिस्टर ए ने जब दिया नहीं तो मिस्टर ए ने होल्ड कितना किया था दो सो गुड़े 15 कितना हो जाएगा तीन हजार माइनस करेंगे कितना आएगा दो लाक 97,000 रुपया बाते समझ में आ गई अब जरा फिर्स्ट कॉल वाला देखिए आपने मंगाया कितना वीस हजार गुड़े 10 ना कितना हो जाएगा बेटा दो लाक लेकिन क्या आपको पूर कौन मिस्टर सी आये देखते हैं मिस्टर अच्छा सी ने दे दिया है सॉरी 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 भाईया सॉरी मिस्टर सी ने दे दिया है तो मिस्टर सी को छोड़ दीजे मिस्टर ए और मिस्टर बी को पकड़िए कितना से यर बेटा दो सो गुड़े 10 और यहां पे कि करेंगे कितना आ जाएगा एक लाख पंचानबे हजार रुपया ये समझ में आ गया कि नहीं आ गया इसमझ में आ गया अब उसके बाद जरह फर्स्ट कॉल वाला भी देख लीजे आप लोग तो हाँ स्वारी सेकंड कॉल तो बीस हजार गुड़े दस कितना हो जाएगा आपक में इर सी तो इसने कितना होड किया था 200 200 का दषर यहां पर तीन सो थीन सो का 10 और यहां पहें चार सो का दख यहां पहूंगया 40000 यहां हो गया 4000 षेहां तीन हजार यां हो गया आपका 1946 जल्दी से घटाएंगे बैलेंस आएगा एक लाक 91,000 रुपया पताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया तो बहुत सिंपल सी वर्किंग थी यह वर्किंग आपकी क्या है बहुत सिंपल सी है अपने कर लिया अब लगे हाथ फॉर फीट वाला भी कर लें लगे हाथ फॉर इसू से रिलेटेड सही कि गलत हो गए यह वर्किंग से रिलेटेड अब बाथ करेंगी आपकी किससे रिलेटेड हम ए-धर फिट ए-च रिले वाला वी देख लेते हैं हम लोग की टा पार फीट तो सबसे पहले अब यहां पर लिखिये application अ अलॉट्स्याइश कि परस्ट कॉल कि एक अप्लीकेशन पर कितना था पंदरा अलॉट्मेंट पर पंदरा पर्स्ट कॉल पर दस केंड कॉल पर भी तस सबसे पहले बात करेंगे किसकी मिस्टर एक टी मिस्टर ए ने कितना शेर होल्ड किया था अब अब जबाब दीजर क्या अप्लीकेशन थीनों ने दे दिया अलॉट्मेंट। änder न दिया लेकिन दिया दिए दिया लिए थे ने नहीं दिया लेकिन सी ने दिया लेकिन ई रैकेश्टल में आगया को जिब सारी वर्किंग क्लियर हो गई धब फड़ा फट किया करेंगे first बनाईए जर्नल इंट्री का और स्टार्ट करिए चलिए भया सब लोग स्टार्ट करेंगे कि अब आप लोग मुझे एमाउंट क्लियर करते रहिएगा बीच बीच में ठीक है चलिए सब भी लोग फॉर्मेट बनाएंगे जर्नल इंट्री का और क्या लिखेंगे उपर जर्नल इंट्री इन दा बुक और गुरु लिमिटेड एक चलिए जी बेटा जी पहली इंट्री देखेंगे एक मिनट मैं इनका कलर चेंज कर दूँ बस पहली इंट्री अमारी क्या होगी भाई कि बैंक एकाउंट डाबिड अगर कुटी होगा तो इकुटी लगा लिजेगा प्रिफरेंस होगा तो प्रिफरेंस लगा लिजेगा और अगर कुछ कुछ हो नहीं है कुछ मत लगाईएगा यानि खाली क्या लिखिएगा टेयर अप्लिकेशन एकाउंट कि एर अप्लिकेशन एकाउंट कितने रुपए से आपका टेड़ लाग से कि इतने से तीन लाक से देखो एमाउंट का फेर फेर मत करिएगा तीन लाक से नारेशन सबको पता है ना कले बहुत सुन्दर अब दूसरा एंट्री देखेंगे क्या है आपका टेयर अप्लिकेशन एकाउंट डाबिड तू वे शेयर इंट्री और मेसे फैपा टो ये ये अंपलिकेशन एorta टावे टू शेयर एपकेटाल ये होगई अमारी दूसरी इंट्री यहां फेकर कि कर से लाग सॉथ मैं उसके बाद अब हमारी तीसरी इंट्री से जल्दिशे तीसरी ईंट्री देखेंगे हमारी तीसरी एंट्री क्या है भाई एर एलाट्मेंट है एलाट्मेंट एकाउंट डाबिट टू एएर क्यापिटल एकाउंट और कितने रुपए से आपका कितने से तीन लाग अच्छा बात बताईए एक बात बता है या बैंक वाले में देखे एक चीज जानिए आप चाहे जितने बड़े लूमड़ी रहें लेकिन गलती कर देंगे क्यों कि हमारे मन में कॉल इनेरियर बस गया है तो आप एक चीज जानिए कॉल इनेरियर बैंक के साथ होता है ना हो तो कहीं लिख लीजे कॉल इन एडवांस बैंक के साथ होता है लेकिन सिक्योर्टी प्रीमियम हुआ तो किसके साथ आएगा यू के साथ होगा डिसकाउंट हुआ तो किसके साथ होगा ड्यू के साथ होगा सवाल पूचे विया कि अग्योग कि अभी आपका सवाल का जवाब दूंगा एक बच्चे का सवाल है कि सर क्या जरूरी है कॉल इनेर लिखना जरूरी है अभी इसका जवाब मैं आपको इस इंट्री के बाद देता हूं आप इंट्री लिखे बैंक अकाउंट डाविड ऑल इन एरियर एकाउंट डाविड टू एरियर अलॉट्मेंट अब इमाउंट का कैल्कुलेशन एक बार देख लेंगे कितना आया था दो लाख सतानवे हजार तीन हजार और तीन लाख यहां पर आ गया दो लाख सतानवे हजार यहां आ गया आपका तीन हजार और यहां आ गया आपका कितना तीन लाख रुप्या के लिए मैंने आपसे कहा था कि इस इंट्री के बाद मैं उस सवाल का जवाब दूंगा जो अभी अभी मैंने आप से पूझ आपके सामने अभी रिपीट किया था देखो एक चीज जानो जब आप कॉल इन ए रिये एकाउंट अपन ओपैं अगर आप ओपन इन कॉल इने अरिया एकाउंट देखते हैं तो इसका मतलब कि आपको को यह का इर्ली करना पड़े गर अगर आप दूसरे मैंथेट की तरफ जाते हैं इन केश है को फिर आपको काल-इन एर लिखने की कोई ज़रूरत नहीं ह होना तो आपका बैलेंस सीट में दिक्कत हो जाए कि बैलेंस सीट में तो हमको सब कुछ प्रेजेंट करना पड़ेगा ना पता चला हमने मंगाया तीन आया दो लाग सतानवे हजार इसका मदलब तीन हजार क्या अभी मिलना है कि दिमाग में यही तो रहेगा मेरा कि तीन हजार क्या आउटस्टेंडिंग है नहीं मालिक कॉल इन एरियर है उसके लिए आपको एक प्रॉपर प्रेजेंटेशन देनी पड़ेगी कि नहीं देनी पड़ेगी चाहे आप यहां दे लीजे देना तो पड़ेगा ही पड़ेगा भाई बहतर क्या हो से मिस्टर बी को भी आप नोटिस दोगे मिस्टर सी को भी आप नोटिस दोगे मतलब जो आपकी आँखों के सामने रहेगा उसको आपको पहचानने में कोई दिक्कत नहीं होगी बाते समझ में आ गई आपकी इच्छा है आप उपन करना चाहें तो उपन करना चाहें तो मत उपन करिए लेकिन हाँ एक्जाम में क्या करें सरक्षाम में क्या करें ओपन करें ना ओपन करें बिटा एक्जाम में ओपन करिए लेकिन आपका मन करता है कि सर I'm behaving like a सक्तिमान मतलब हम not opening the call in area account ठीक है आप मत ओपन करिए गए लेकिन वहाँ पे आप नोट दे दीजेगा कि हम यहाँ पे कॉल इनेरियर एकाउंट ओपन नहीं कर रहे हैं वरना आपका एक्जामीनर आपका पूरा नंबर काट लेगा और आप कुछ कर भी नहीं पाएंगे क्या करेंगे और आगे देखेंगे पोईंट नबर सिक्स देखेंगे अगली इंट्री देखिए बताईए बेटा क्या होगी पहले करते हैं चेयर वर्स्ट कॉल जल्दी जल्दी करेंगे एकाउंट डबिट टू शेयर कापिटल कितने रुपए से दो लाक रुपए से कितने से बाबू दो लाक रुपए अब यहां पर कॉल इन एरियर कितना आएगा आईए कि बाइंक एकाउंट डाबिड लेकिन यहां पर मिस्टर ए मिस्टर भी दोनों है ना कितना रुपया था जोड़ के बताओ मुझे अलग-अलग इतना था यह रहा ना दो हजार तीन हजार आप यहां पर कि नरेशन में लिख दीजेगा ठीक है यहां पर फिलाल ऐसे इंडिकेट करने के लिए लिए लिख दे रहा हूं आप अलग-अलग भी कर सकते हैं आपकी इच्छा है अप अलग-अलग करिए लेकिन आपका टाइम वेस्ट होगा फिर इसमें और एक्जाम में बेटा टाइम सेब करना सबसे पहली प्रियोर्टी होती है कि मैं कहते हो रहा हूं आपकी इच्छा यहां पर कितना वेटा 5000 और यहां पर कितना वन लैक नाइंटी फाइफ ताउसन नोट कर रहे हो सारे ना नोट करते रहेंगे कोई लापरवाही नहीं करेंगे आप लोग कि मैं देख रहा हूं कुछ बच्चे अभी भी आपी केन प तो आप देखेंगे बेटा परस्ट कॉल और स्वरी सेकेंड कॉल का इंट्री करेंगे भाई शेयर कि सेकेंड एंड फाइनल कॉल एकाउंट टाब इट तू शेयर क्यापिटल कि इतने से बेटे दो लाग्स दो लाग्स और यहाँ पर कॉल इन एरियर कितना था आपका कि आई यह देखेंगे बैंक एकाउंट डाबिट अल इन एरियर एकाउंट डाबिट कि और तू आपका कि यह देखेंड एंड फाइनल कॉल विटा यहाँ पर तीनों लोग नहीं दिये थे न कितना अमाउंट नहीं दिये थे तीनों लोग पर सिंगल सिंगल बताएंगे तो हजार अधियरं और नहीं दो हजार थीनों चारहाजार ना पॉट्ल कितना अगया था नव हजार यहाँ पे हो गया दो लाक और यहां पे हो गया एक लाक 91000-ठी यह तो हो गई हमारी इश्यू की इंट्री आप जल्दी से क्या कर लेते हैं We इंट्री कर लेते हैं आप फॉर्फिट जल्दी से करें और जल्दी से सबसे पहले पोरिप देखो एक्जाम में और फीट जबस करेंगे ना विटा सबको अलग-अलग करियेगा यानी एका का दी का और ती का एक साथ मत करिएगा ऐसा नहीं कि एक साथ नहीं होगा लेकिन यह कि एक साथ जब आप करेंगे तो इसमें आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सा हम रखें और कौन सा अमाउंट हम ठीक है इसी लिए आप अलग-अलग करिएगा तो सबसे पहले मिस्टर एक हम करते हैं तो शेयर क्यापिटल कि एकाउंट डाब इनसे कितना इन्होंने कितना शेयर होल्ड किया था इन्होंने शेयर होल्ड किया था यानि न न आना अलटमेंट सेकेंड काहल और फुर्स्ट नहीं दिया तो यहां पे लिक्षि ए टू शेयर अलटमेंट कि एले बिटा "... अलटमेंड ना हुं रजैर पस्ट टॉपॉ हृर फ़िर क्या तू शेयर सेकेंड एंड फाइनल कॉल और फिर आपका क्या तू शेयर और ठीच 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 बेटा तो एलोट्मेंट में कितना कैसे निकालेंगे दोसो गुड़े पंदरा दोसो गुड़े दस्त दोसो गुड़े दस्त और दोसो गुड़े पंदरा यहां पर कितना आ जाएगा बिटा तीन हजार दो हजार दो हजार और यह आपका तीन हजार लीजे मिस्टर एक्स का काम हमां मिस्टर एक का काम खत्म अब उसके बाद बात किसकी करेंगे बी की आईए बी को निप्टा दें तो यह हो गए हमारी दसवें इंट्री मिस्टर बी इंट्री शेयर क्यापिटल अच्छा इन्हों ने कितना शेयर होल्ड किया था इनने शेयर होल्ड किया था 300 तीन सो को जुड़े पचास यानā कितना हो गया 15 अब इन्होंने क्या नहीं दिया इन्होंने हैं इन्हों वीbet मरें और या नुटा आफ्लीकेशन दिया है या ने दिया है नहीं नहीं में फर्स्ट कॉल और सेकेंड कॉल नहीं दिया ठीक है शेयर फर्स्ट कॉल फिर टू टेयर कि सेकेंड एंड फाइनल कॉल और फिर क्या तू शेयर पॉर पीटेट तो बेटा कितना शेयर तीन सो और तर्फिं सो गोड़े हो जाए ग्ला ला पर अपर टीन सो गोड़े लक्त कैसे अरि अप्लीकेशन का पंतरा अलॉटमंड का आपका पंतरा कितना होता है यहाँ पर देखेंगे इन फ्रण गोड़े इस शायए फीं सो गोड़े शाड़ी जैश्ट है आ गया कि नहीं आ गया अब बारी है किसकी एक का काम खतम और किसका काम खतम करेंगे तो आउसी को भी निप्टा दें का दिक्तत है लो भाई आपकी ग्यार्वी इंट्री आपके सामने पेस है ते यहर क्यापिटल अब देखो इसने क्या क्या नहीं दिया इसने सिर्फ सेकंड कॉल नहीं दिया था बाकी सब दिया तो क्या लिखेंगे हम यहर्ट एकंड एंड फाइनल कॉल छार सो जाएगा यहार लै किसंगा यहां पर फिर उसके बाद फिलाल यहां पर कितना हो जाए गा रहाऊ चार्सों से क्यारञ़ चार्सों क्यांके पचेश्ग आजाएग सेंग वह थो आपर यहां पे शेयर और कि है कि तो चार सो गुड़े चालिस ऑना बिटा आपको सब्सक्राइब का 30 कैसे तालन सक्राइब का 305 15 15 तो पंदरा 15 15 तीस ओगया यानि कितना हो गया जालिस यानि यहां पर कितना आगया शूलह हजार यहां पे या 4000 गाउं? सभ़न में आ गया कि नहीं आ गया अब कारी दो एंटीर और वो वह दो इंटीरी दो इनट्री में से एक इंट्री सूर आप कर लोगे हंड्रेट परसेंट दूसरी इंट्री भी आप कर लोगे हंड्रेट परसेंट खाली अमाउंट में फसोगे अभी काम करेंगे जो फसना है वो बाद में फसेंगे पहले बरावी कर लेते हैं यानि अचा उसको हमने इसकांट पर भी इशू किया याद रखे रहिएगा वहीं कोशन आप से क्या कह रहात है या याद है न कि मैं कुशन फिर से पढ़ाऊं याद है कोशन ना वहीं आपने छे सो सेर बीच परसेंट डिसकांट पर इस्व किया है तो किसका 20 परसेंट सर किसका 20 पर सेंट एह सेर 50 रुपए को पचास रुपए का बीस परसेंट इस पिस परसेंट मैं याँ माउंट में डिसकाउंट घटाया जाता है या number of share में amount discount घटाया जाता है amount में घटाया जाता है और amount कितना है आपका पचास रुपए ना हो तो कहीं लिख लीजेगा नहीं तो कुछ ऐसे चमतकारी बच्चे होते हैं जो number of share में से 20% घटाते हैं यानि इस हिसाब से तो अगर 600 का 20% घटा होगे फिर तो 30 आ गया यार 30 रुपए का डिसकाउंट दो गए मारोगे एकनम चीछा लेदर मचा दो गया आओ इंट्री देखेंगे यहां पर क्या लिखेंगे बैंक अगर यह जगा मैं छोड़ रहा हूं जान बूच के यहां पर क्योंकि 600 गुड़े कितना लिखा जाए अब यहां पर चेयर डिसकाउंट के जगाँ क्या लिखेंगे सेयर और टिटैड एकाउंट डविड और कितना बेटा पचास रुपए का बीस परसेंट कितना आया था अचास का 20 परसेंट कितना दस ना तो आप यहां पे क्या करेंगे 600 गुड़े क्या आपका तस करेंगे यहां पे 600 गुड़े क्या हो जाएगा चालेस यहां पे क्या हो जाएगा टू शेयर कैपिटल क्या आपका कैपिटल और कितना खेसो गुड़े पचास पताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया कि समझ में आ गया कोई डाउट किसी को कि सर चालिस कैसे आया तस कैसे आया पचास कैसे आया किसी को को दिक्कत तो नहीं न आओ अब आगे बात करते हैं कि बिटा अमाउंट बताएंगे च्छाचाउग चौबिस यानि कितना चौबिस हजार यहां पे कितना थे हजार और यहां पे कितना आपका थीस हजार चलो यह इंट्री भी हमारी हो गई अब लास्ट इंट्री बाकी है कि क्या बाकी है लास्ट इंट्री तो लास्ट इंट्री को करने से पहले सबसे पहले आपको यह देखना पड़ेगा कि आप ने कितना शेर पॉरफीट किया और उसके domestic बदले कितना पॉर फीटियर्ण अमाउंट आपको मिला इस ही कि यहां पिर दूसरा केश क्या चैना हुआइख तो है आपको फॉर्फिट्टेड अमांट कितना मिला 9000 फिर तीसरा केस आपने 400 फॉर्फिट किया फिर आपको कितना मिला भाई बताईए दरा 16000 इतना मिला आपको 16000 तोटल जोड़ो ये टोटल जोड़ो कितना आया यह कितना है 900 और ये टोटल बताव कितना है कितना है 28,000 यानि 900 से एक मिनिट 1 मिनिट साण मैं बोल लू तेरो को बोलने दो निता जी पता है आ गया है सुन तो लो देखो 900 आपने फॉरफीट किया हो हां और आपका फॉरफीटेड अमांट कितना आया थाथाईस अजार तो अगर मैं एक शेयर फॉरफीट करूं ध्यान दीजेगा मैंने आपसे पूछा क्या मैंने कहा कि आप 900 फॉरफीट किये थे अगर आप एक शेयर फॉर फॉरफीट करते तो आपको कितना मिल इसके लिए हम क्या करें सकते हैं अटाईस हजार क्या कर दे सफिर्ग देशा है और जितना यर्विंदा रिश बोड़ कुणा कर दीजे इतने आप क्या कर नहीं किया नहीं कीए हमने कितना खार ऊसलों न सेर देखो धूल से सब्सक्राइबां से जितना share आप reissue करेंगे उतने share का ही amount आप capital reserve में क्या करेंगे transfer करेंगे मतलब जो share आपने forfeet नहीं किया है उसका forfeited amount आप capital reserve में transfer नहीं करेंगे समझ में आया कि नहीं आया क्या बोला मैं फिर से सुन रहा हूं सुन लीजे मैंने कहा कि जो share आप forfeet ये हैं जितना share आप reissue करेंगे जितना share क्या करेंगे आप reissue करेंगे उतने ही share का forfeited amount capital reserve में क्या करेंगे transfer करेंगे ठीक है बलत जितने का reissue उतने का capital reserve में transfer यहां पर आपने कितने का reissue किया है 600 का तो 600 share का ही forfeited amount capital reserve में क्या होगा बेटा transfer होगा सर अब माल लो यहां पर माल लीजे 100 share ही reissue होता तो बेटा 600 के जगा हम क्या लिख देते 100 लिख देते अगर माल लो पूरा का पूरा 900 कर देते पूरा amount करने की जुरुती क्या है यह कि नहीं है जल्दी से पहले आप यह पता करो कि कितना यहां पर forfeited amount आएगा जल्दी से पता करो काटो पीटो जल्दी से यहां से मैंने काटा 200 यह कट गया यहां पर में ने काटा आया आपका ती सौरी 2 यहां पर आया क्या तीन यह ति पकातेंगे हम कितना है आएगा आपका जी काट पीट के बता रहे हूं ऑब है मोबाइल उपू कि अश्छा कितना नहीं 1800 कि 688 रूपया फे 6 less 33 रूपया ट्रांसफेर होगा सर क्या 18,666 रुपया ट्रांसफर होगा आंसर है नहीं सर क्यूं क्यूंकि बेटा ये तो क्रेडिट बैलेंस है न जड़ा चेक करो आपके पास कुछ डेबिट बैलेंस भी पड़ा था कितना ये देखो звуч टैबिट बैलनस बचा थे कि लाइफ बचाए कि नाई डैबिट गालN कि जो क्रिचलास बैलनस रहेगा उसको कारेंगे रज़स्ट करेंगे कि नहीं करेंगे? आपकी आखिरी आखिर हैंकinfectि आखिरी आखिर होगी के यह और और कि टेड़ एकाउंट ड्याविड तू कापिटल रिजर्व कितना बेटा अठारा हजार छे सो आच्छट माइनस छे हस्ट माइनस क्याफ का छे हजार तो कितना आगया बेटा बारा हजार तर एक बात बताईए जो 300 सेयर का फॉर्फीटेड एमाउंट है वो क्या किया जाएगा जब रीजू करेंगे उसको और अगर कोई डिस्काउंट होगा तो डिस्काउंट से घटा बठा के फिर से ऊसको क्या कर देंगे क सो ऑड्रिक्त कर लीजे बेटा नोल डाउन करिये जल्दी से जल्दी से नोट डाउन करेंगे समझ में आगया बेटा चलिए बेटा ओके क्लियर हो गया चलो फिर अब इस चैप्टर का एक टॉपिक आपका रह गया है और वो है आपका क्या other than cash consideration other than cash consideration और फिर उस टॉपिक के बाद आपके पास सिर्फ एक चीज रह जाएगी solve each and every question चाहे वो प्रैक्टिकल हो या चाहे वो आपका क्या हो इलेस्ट्रेशन क्लियर हो गया तो कल के दिन सिर्फ हम उस आखरी टॉपिक को solve कराएंगे और फिर उसके बाद आने वाले पाँच दिन सिर्फ आप लोगों के साथ दो घटनाएं घटेंगी तीसरी कोई घटना नहीं घटेंगी एक सवाल दूसरी घटना सिर्फ सवाल समझ में आया ताकि सनिवार को हम इसका टेस्ट लेकर इस चाप्टर को पूरी तरीके से क्या कर दें खतम कर दें आप लोगों की क्लासिस आपकी आफ लाइन वाली चलती है जैसे आप लोगों की यूटूब चैनल याफिर आप अपने यूटूब अप्लीकेशन लाइव आप YouTube अप्लीकेशन पे ही देख पाएंगे अब मतलब यूटूब चैनल पे आप लाइब नहीं देख पाएंगे हफते में एक दो दिन ही भले देख पाएंगे लेकिन जो लाइब का सेशन रहेगा वो आपके अप्लीकेशन पे ही मिलेगा आपको कि अब जो ने अप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लें और अगर डाउनलोड करके अनंस्टॉल कर लिए तो फिर झें स्टॉल कर लें समझ में आ रहा है आकी आप सब समझदार हैं ख्याल रखिए आप सभी अपना जय भूले नाद